हेलो दोस्तों, welcome to SAFALTA MANTRA।
अब आप लोग मेरे वीडियोस को अनअकैडमी की लर्निंग ऐप पर भी देख सकते हैं। इस पर आपको मेरे सभी यूपी टीईटी सीटेट से रिलेटेड इंपॉर्टेंट वीडियोस मिल जाएंगे, कोर्सेज मिल जाएंगे। उस पर मैं आपके लिए कोर्सेज लाता रहता हूं, तो इसके लिए आपको मुझे फॉलो करना होगा और नीचे दिए लिंक से जाकर आप लोग मुझे फॉलो कर सकते हैं। Thank you दोस्तों।
दोस्तों ctet 2018 का एग्ज़ाम आप सभी लोगों का 9 दिसंबर यानी कि कल होने वाला है। तो इसके पहले अब आप लोगों का पढ़ाई का समय निकल चुका है। अब आप लोग जो पढ़ चुके हैं सिर्फ उसका रिवीजन करें और दूसरी बात, तनाव बिल्कुल मत लें। तो दोस्तों इस पार्ट में हम लोग डिस्कस करेंगे परीक्षा से पहले महत्वपूर्ण बातें, जिन बातों को आप लोगों को ज़रूर ध्यान में रखना, नहीं तो आप लोगों को एग्जाम के समय दिक्कत हो सकती है। इसलिए इस वीडियो को अंत तक देखिएगा और समझिएगा किन किन चीज़ों की आवश्यकता है। क्या क्या बिल्कुल यूपी टेट की तरह ही इसमें भी आप लोगों को वही डॉक्यूमेंट ले जाने हैं, क्या ले जाना है और क्या नहीं ले जाना है, इस बारे में आज हम लोग इस पार्ट में पूरी विस्तृत चर्चा करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब ना किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और सीटेट से रिलेटेड मेरी सभी पिछली वीडियोस को जरूर देख लें। तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं कि कौन सा पेन लेके जाना है। देखिए अभी तक सीटेट के एग्ज़ाम में जो पेन ले जाना होता था वो सीटेट खुद अपनी तरफ से देते थे और वहाँ ले जाना नहीं होता था, लेकिन इस बार से रूल चेंज कर दिया और उन्होंने कहा है कि पेन खुद लेकर आना है। और ये सभी जो भी मैं बातें आपको बताऊंगा आप लोग एडमिट कार्ड में चेक कर सकते हैं, सभी बातें इंग्लिश में लिखे हुए नीचे आपको एक एक पॉइंट करके दी हुई हैं, लेकिन आप लोगों को सहूलियत के लिए मैं आपके अलग से सभी बातों को बताए दे रहा हूँ। तो देखिए पेन जो आप लोग यूपी टेट में ले गए थे बिल्कुल उसी प्रकार के पेन लेकर जाना है, लेकिन इसमें कोई बाउंडेशन नहीं है। आप लोग ब्लू पेन भी ले जा सकते हैं या फिर ब्लैक पेन भी ले जा सकते हैं, इसलिए यहाँ पर कोई भी आपके लिए बाउंडेशन नहीं है। लेकिन मोस्ट प्रोबेबली आप लोग ब्लैक पेन का ज़्यादा यूज़ करें, ब्लू पेन के का यूज़ ना करें, क्योंकि कभी-कभी ऐसा हो जाता है कि जो आप लोग सर्कल डार्क करते हैं उसमें प्रॉब्लम हो जाती है और ब्लैक पेन से आसानी से साफ दिखने लगता है। वैसे कोई भी ज़बरदस्ती नहीं है, जो पेन आप ले जाना चाहते हैं ले जा सकते हैं। बस एक बात का ध्यान रखें कि डॉट पेन होना चाहिए, यानी कि बॉल पॉइंट पेन होना चाहिए। और अलग से कोई अन्य पेन लेकर जाते हैं तो उसकी इंक फैल जाती है, जिसकी वजह से आपको प्रॉब्लम हो सकती है। दूसरी बात ये कि किस प्रकार से आपको गोले फिल करने हैं, क्या करना है। तो दोस्तों गोले फिल करने हैं, आप सभी लोग यूपी टेट का या अन्य टेट के एग्जाम दे चुके होंगे तो आप लोगों को गोले फिल करना तो पता ही होगा, लेकिन इसमें जिस बात का आपको विशेष ध्यान रखना है वो ये है कि इसमें लैंग्वेज वन और लैंग्वेज टू दोनों सिलेक्टिव होती हैं, यानी कि दोनों को आप लोगों को सिलेक्ट करना होता है। तो आप लोग अपने एडमिट कार्ड में ज़रूर देख लें, उसमें आपको दिख जाएगा कि आपने लैंग्वेज वन में क्या सिलेक्ट किया है और इसके आगे लैंग्वेज टू में। तो यहाँ पर जो भाषा लिखी हो वो आपको लैंग्वेज वन में सर्कल में भरनी होगी और इसमें जो लैंग्वेज टू में आपने भाषा लिखी हो वो वहाँ पर दूसरे सर्कल में फिल करनी है। इस प्रकार की कोई भी गलती ना करें, क्योंकि अभी काफ़ी लोगों का यूपी टेट का रिजल्ट अटका हुआ है और अब उम्मीद है कि वो रिजल्ट नहीं आएगा, क्योंकि इन लोगों ने इसी प्रकार की गलती की थी और उसमें साफ लिखा हुआ आ गया है इनवैलिड लैंग्वेज सर्किल, इस प्रकार का लिखा हुआ आ गया है। तो दोस्तों इस प्रकार की कोई भी गलती बिल्कुल भी ना करें। आप लोगों को जो सर्किल आप लोग एडमिट कार्ड में देख लें, वैसे क्लास में सभी इंस्ट्रक्शंस दिए जाएंगे, लेकिन फिर भी आप लोग अभी से बिल्कुल अपना मन बना लें और बिल्कुल भी हड़बड़ाएं नहीं। एक एक पॉइंट जैसे आप ऊपर नंबर लिखें उसी के नीचे बिल्कुल देखकर पहले एक हल्की सी बिंदी लगा लें, फिर दोबारा से चेक कर लें कि आप वही गोला भर रहे हैं या नहीं भर रहे हैं। इसके बाद आप लोग सर्किल डार्क करें, नहीं तो प्रॉब्लम हो सकती है। इसका दोस्तों आपको लेकर क्या क्या जाना है, जैसे कि यूपी टेट में आप लोगों को एक मार्कशीट लेकर जानी थी, क्या इसमें भी लेकर जानी? काफ़ी लोग कॉल करके बार बार पूछ रहे थे, व्हाट्सएप पर भी पूछ रहे हैं कि क्या क्या लेकर जाना है। तो दोस्तों ऐसा कुछ नहीं, इसमें आपको कोई भी मार्कशीट लेकर नहीं जानी है। यहाँ पर सिर्फ आपको एक आईडी प्रूफ लेकर जाना है, कोई भी एक आईडी प्रूफ ले सकते हैं। इसमें आपका पैन कार्ड हो सकता है, पैन कार्ड के बाद आधार कार्ड हो सकता है, और आधार कार्ड के अलावा वोटर आईडी, कोई भी अगर आपके पास गवर्नमेंट के साथ द्वारा अलॉट की हुई आईडी है आप उसको यूज़ कर सकते हैं, ले जा सकते हैं। वैसे पैन कार्ड या आधार कार्ड में से कोई एक लेकर जाएं जिसमें आपकी फ़ोटो बिल्कुल साफ लगी हो, वही लेकर जाएं। दूसरी चीज़ पेन आपको स्वयं लेकर जाना है। और तीसरी चीज़ पेंसिल का, वाइटनर का किसी भी तरह का यूज नहीं करना, क्योंकि काफ़ी लोग पेंसिल का यूज कर लेते हैं। पेंसिल का यूज आपको क्वेश्चन पेपर में भी नहीं करना है, साफ मना कर दिया गया है। और उसमें बिल्कुल नीचे साफ साफ लिखा हुआ कि पेंसिल, कोई भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस, ये सभी चीज़ें, इसके अलावा वाइटनर, ये सभी चीज़ें लेकर नहीं आना, बिल्कुल मना है। तो दोस्तों अब आगे की बात करते हैं कि तनाव बिल्कुल भी ना लें, क्योंकि कुछ लोग यूपी टेट के एग्ज़ाम को पास नहीं कर पाए, उसमें वो लोग रह गए। तो अब आप लोगों के पास ये बिल्कुल आखिरी मौका है, आप लोग निश्चिंत रहिए, आप सभी लोगों को शिक्षक भर्ती में मौका मिलेगा और ज़रूर मौका मिलेगा। तो इसलिए आप, आप लोग उसके पहले सीटेट के एग्ज़ाम में घबराइए बिल्कुल भी मत और अच्छे से अपना एग्ज़ाम करके आइए ताकि आपके अच्छे से अच्छे मार्क्स आएँ और आप लोग शिक्षक भर्ती परीक्षा में शामिल हो सकें। क्योंकि यदि आप इस परीक्षा में पास नहीं हो पाए तो आपका ये मौका चला जाएगा और आप किसी भी प्रकार से शिक्षक भर्ती परीक्षा में शामिल नहीं हो सकते। जो गलतियां आपने पिछले एग्जाम्स में की थी उन गलतियों को दोहरा लें और कभी भी बिल्कुल भी वो गलतियां ना करें। और दोस्तों दूसरी चीज़ इसमें यह है कि इसमें देखिए पैराग्राफ बड़े-बड़े आते हैं, इस वजह से ज़्यादा टाइम लग जाता है, तो इसलिए पैराग्राफ को ज़्यादा टाइम ना दें और बाकी पोर्शन जो आपको आता है उसे जितना भी आपको आता हो वहाँ से करना स्टार्ट करें और अच्छे से एक एक पॉइंट करते रहें। दूसरी चीज़ आपको ये बतानी थी दोस्तों कि जैसे इसमें हिंदी इंग्लिश सभी लैंग्वेज वन और टू दोनों तरीके से होती हैं, तो आपने जो लैंग्वेज वन में भरी हो लैंग्वेज वो सिर्फ वन में फिल करें और वही गोले फिल करें, वही क्वेश्चन सॉल्व करें। इसका लैंग्वेज टू में जाने के लिए आगे के इसके आगे के क्वेश्चन को देखें, जैसे यहाँ पर थर्टी फर्स्ट से सिक्सटी तक होंगे तो इसके बाद सिक्सटी से नाइन्टी तक देखें, क्योंकि कभी-कभी ऐसा हो जाता कि दूसरी लैंग्वेज भी थर्टी वन से सिक्सटी तक दी हुई होगी, तो आप लोग उसे ही अगर सर्कल करने लगेंगे तो बिल्कुल गलत हो जाएगा और आपकी कॉपी चेक नहीं होगी, और अगर होगी भी तो तीस नंबर आपके बिल्कुल चले जाएंगे। इसलिए इन बातों का विशेष ध्यान रखें, ऐसी कोई भी गलती ना करें जिसके लिए आपको बाद में पछताना पड़ सकता है। अब दोस्तों इसके बाद आगे की बात करते हैं कि आपको कब पहुंचना है। तो दोस्तों लगभग 90 मिनट पहले ही सेंटर पर पहुंच जाइए, क्योंकि भीड़ का टाइम होगा, काफ़ी लोग सेंटर पर दूर दूर से आ रहे होंगे, तो हो सकता है आपको जाम मिल जाए या ट्रैफिक मिल जाए, लेट हो सकते हैं। इसलिए जितनी जल्दी हो सके आप लोग एग्ज़ाम हॉल में पहुँच जाएँ। और क्योंकि अब पढ़ने का टाइम नहीं रहा और अब आप लोग जितना पढ़ेंगे उतना ज़्यादा आपको टेंशन होगी। अब आराम से टेंशन फ्री होकर जो आपने पढ़ा है उसका रिवीजन कर लीजिए और रेस्ट कीजिए।
और अपने सभी डॉक्यूमेंट, पेन वगैरह रख लीजिए और एडमिट कार्ड जरूर अच्छे से साफ निकलवा कर उसे ज़रूर रख लीजिएगा, क्योंकि बिना इसके भी आपको एंट्री नहीं मिलेगी। तो दोस्तों ये कुछ इन्फॉर्मेशन थी जो आपको सीटेट एग्जाम से पहले देना बहुत ही ज़रूरी था। इन सभी बातों का विशेष ध्यान रखें और ऐसी कोई भी बिल्कुल भी गलती ना करें जिसके लिए आपको बाद में सोचना पड़े, बाद में परेशानी हो। इन बातों का ध्यान रखते हुए दोस्तों आज के इस पार्ट में इतना ही। और दोस्तों आप सभी लोगों को बहुत बहुत शुभकामनाएं, ऑल द बेस्ट आपके एग्जाम के लिए, बहुत ही अच्छा पेपर करके आएँ। तो दोस्तों मेरी तरफ से आप सभी लोगों को बहुत बहुत शुभकामनाएं, बिल्कुल भी टेंशन ना लें। मुझे पूरी उम्मीद है कि आप लोग अच्छे मार्क्स लेकर आएंगे, पास होकर आएंगे। और दोस्तों अगर आप लोगों को कोई भी डाउट हो, कोई चीज़ पूछनी हो आप लोगों को, तो आप लोग कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, मैं आपके सभी डाउट्स को क्लियर कर दूंगा। अभी जल्द से जल्द आप लोग पूछ लें। आगे से शिक्षक भर्ती परीक्षा की तैयारी प्रारंभ कर देंगे, जो कि मैं आपकी पहले ही तैयारी प्रारंभ करवा चुका हूँ, लगभग 26 वीडियोज़ ला चुका हूँ, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। यदि आप लोग दोनों की तैयारी कर रहे हो तो इसकी तैयारी भी करना प्रारंभ कर दें। साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, इस वीडियो को अधिक से अधिक अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें और साथ ही साथ वीडियो को लाइक कर दें। थैंक यू दोस्तों।